खम्बा Mharo Rajasthan पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो सारे एमआरपीएन्स? I hope आप सब बहुत अच्छे हो। आप सबकी डिमांड पर, आप सबकी रिकमेंडेशंस पर कि Economic Survey और बजट के मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा दूं, तो आज हम करने वाले हैं टॉप 25 जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं Economic Survey के, ठीक है, उनको डिटेल से हम लोग कवर करने वाले हैं। राजस्थान इकोनॉमी का पार्ट पढ़ने वाले हैं। इसके साथ साथ कुछ छोटी छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। आप Rajasthan Art and Culture का Rajasthan Art and Culture का फ्री मॉक टेस्ट दे सकते हैं अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे, ठीक है। अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना होगा, उसके लिए उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ठीक है, वो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगी। उससे पहले अनअकैडमी पे जब आप जाएंगे तो आपको मेरा प्रोफाइल दिखाई देगा, जहां पर मैं एजुकेटर इन चीफ हूँ, लेकिन आप सबके लिए स्टडी सिंप्लीफायर फॉर सक्सेस, तो आपकी सक्सेस में स्टडी को जितना सिंपल बनाया जा सकता है उसी में हम लगे रहते हैं, ठीक है। सुबह आठ बजे आपका टेस्ट होगा, कल सुबह आठ बजे, ठीक है। Rajasthan Art and Culture पे टॉपिक रहेगा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स, यानी कि वाद्य यंत्र, ठीक है। राजस्थान के वाद्य यंत्रों के ऊपर आपका टेस्ट होगा, जो VDO, RAS, RPSC first grade, RPSC second grade, constable, patwari, I think RPSC के तकरीबन तकरीबन हर एग्जाम के अंदर ये टॉपिक जो है इन्वॉल्व है। तो आप में से सभी बच्चे इस टेस्ट का पार्ट बनिएगा, ठीक है। अनअकैडमी लिंक आपको मिलेगा, लर्निंग ऐप डाउनलोड कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कर रखा तो ऐप डाउनलोड करने के बाद मैनेज गोल्स में जाके आरपीएससी कैटेगरी को सेलेक्ट करके वहां पे Taruna Sharma क्लिक करोगे तो मेरा प्रोफाइल दिखेगा और इस लिंक पे क्लिक करोगे तो दोबारा से आपको ज्वाइन कर पाओगे आप। इस टेस्ट को ज्वाइन करने के लिए आपसे एक अनलॉक कोड मांगेंगे, तो वो कोड है MRP10, जिस कोड को आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो बच्चे VDO आगे मेंस की भी तैयारी करेंगे, RPSC first grade, second grade जिसकी बहुत सारी वैकेंसीज आ रही है, कॉलेज लेक्चरर की वैकेंसी आ रही है और RAS 2022 की तैयारी शुरू कर रहे हैं और एक परफेक्ट बैच आप सबको चाहिए, तो वो बैच आपको मिलेगा अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। तो उस प्लस प्लेटफॉर्म का पार्ट बनिए। ये आपके कोर्सेज हैं। इसमें ये बेनिफिट होगा कि मैं आपको यहाँ पे इन डिटेल थ्योरी में राजस्थान का आर्ट एंड कल्चर पढ़ाऊंगी, उसके साथ साथ वीकेंड पे सैटरडे और संडे को, ठीक है, सैटरडे और संडे को मेरी क्लासेस होती है। यहाँ पे प्लस क्लासेस का टाइमिंग है चार से साढ़े पाँच बजे। वीक डेज पे आर्ट एंड कल्चर कराती हूँ, इंग्लिश Hindi medium दोनों के बच्चों के लिए। English MEDIUM के बच्चे भी इस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं, Hindi medium के बच्चे भी। वीकेंड पे यानी कि शनिवार और रविवार को मैं कराती हूँ राजस्थान के Current affairs, ठीक है। तो ये आपको प्लस में मेरी क्लासेस तो मिल रही हैं, इसके साथ साथ जो हमारे बैच कोर्सेज हैं सारे एजुकेटर्स जिसके अंदर आपको एक एक सब्जेक्ट, दो दो सब्जेक्ट लेके पढ़ाएंगे और आपका सिलेबस कंप्लीट होगा। VDO का कोर्स है, आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड की सुना है दस हजार के करीब वैकेंसी आ रही है, तो वेट मत करो, नोटिफिकेशन आएगी तभी तैयारी शुरू करेंगे, फिर डिले हो जाता है तैयारी में और कॉन्फिडेंस भी कहीं ना कहीं गिर जाता है, ठीक है। तो नोटिफिकेशन आए तो आपको ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि हाँ हमने तैयारी शुरू कर दी है। सिमिलरली विजय RAS बैच 2022 प्री कम मेंस का बैच है, ठीक है। ये बैच जो है मोस्टली इसमें Hindi medium के स्टूडेंट्स हैं और इसके अंदर आपको बाईलिंगुअल भी कुछ एजुकेटर्स आपको टॉपिक्स कवर कराएंगे, ठीक है। English MEDIUM RAS फाउंडेशन की मेरे पास बहुत रिकमेंडेशन आ रही है, तो कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइएगा एक बार फिर से कौन कौन English MEDIUM का फाउंडेशन बैच चाहते हैं, तो उसके लिए हम जनवरी में कोशिश कर रहे हैं कि आप लोगों के लिए एक बैच भी हम लेकर के आएंगे, ठीक है। और RAS मेंस जिनको अभी देना है उनके आंसर राइटिंग बैचेस चल रहे हैं, उनके लिए पूरी टेस्ट सीरीज लॉन्च हो चुकी है, पूरा कोर्स प्लस टेस्ट सीरीज, ये सारी चीजें। VDO के बच्चे RPSC first grade, second grade, constable, RAS, जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो आपका कोर्स कंप्लीट कराया जा रहा है। टेस्ट सीरीज आपको इसमें फ्री मिल रही है, टेस्ट सीरीज के लिए कोई अलग से पेमेंट आपको नहीं करना है। और अभी जो है इसके लिए एक बहुत मेगा ऑफर है, मेगा गुड न्यूज़ है आप सबके लिए, वो ये है कि सात और आठ दिसंबर को सात और आठ दिसंबर को बारह महीनों के सब्सक्रिप्शन पे दो महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री और दो साल के सब्सक्रिप्शन पे तीन महीने का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। तो ये ऑफर फिर से आ गया है, तो आज और कल दो दिन ये ऑफर अवेलेबल है, तो जिसको ज्वाइन करना है आप लोग जल्दी से ज्वाइन कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपसे रेफरल कोड पूछेंगे ही ऑब्वियसली वहां पे रेफरल कोड हमारा Mharo Rajasthan परिवार का लगाना है आपको, अब रट गया होगा MRP10। जैसे ये कोड आप लगाएंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिलेगा, ठीक है। तो एक साल की फीस हो गई तिरसठ सौ रुपए, ठीक है। एक साल की क्यों बोल रहे हैं, चौदह महीने की फीस हो गई तिरसठ सौ रुपए। दो साल का जो मैं बोल रही थी तो वो अब दो साल यानी कि सत्ताईस महीने की फीस हो गई पचहत्तर सौ साठ रुपए। ये जो मैं फीस बता रही हूँ MRP10 code लगाने के बाद है, तो इस कोड को लगाना मत भूलना। एंड्रॉयड फोन से ज्वाइन कर लेना या फिर अपने लैपटॉप से, ठीक है। जो VDO की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए छह महीने की फीस है पांच हजार चालीस रुपए। जो सिर्फ देखना चाहते हैं तो तीन महीने के लिए आप इकतीस सौ पचास रुपए का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, ठीक है। या जो RAS मेंस की तैयारी कर रहे हैं जिनको इस बार का मेंस लिखना है, ठीक है। तो ये सारे प्लान्स हैं। एक महीने की फीस है बारह सौ साठ रुपए, ठीक है। तो ये सारा प्लस के बारे में मैंने आपको डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन बता दी। आज अब हम बात करते हैं राजस्थान के Economic Survey के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन को रीड कर लीजिए, इसका आंसर दीजिएगा। क्या पूछ रहे हैं वो, Economic Survey जो आया है आर्थिक समीक्षा दो हज़ार बीस इक्कीस की, इसके मुताबिक इसके मुताबिक स्थिर मूल्यों पर यानी कि कांस्टेंट प्राइस के ऊपर ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी कि हमारा जो है सकल राज्य घरेलू उत्पाद जो है वो कितना रहा है। ऑप्शंस हैं हमारे पास, I hope सबको ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। छह पॉइंट चौरासी लाख करोड़ रुपए, छह पॉइंट तिरतालीस लाख, नौ पॉइंट अठावन लाख या फिर आठ पॉइंट इकतालीस लाख करोड़ रुपए, ठीक है। जीएसडीपी कांस्टेंट प्राइस के ऊपर वो हमसे पूछ रहे हैं, क्वेश्चन के अंदर यही पूछा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, छह पॉइंट तिरतालीस लाख करोड़ रुपए। याद कर लोगे, छह पॉइंट तिरतालीस लाख करोड़ रुपए जो है आंसर हो जाएगा। अब यही क्वेश्चन हमारी, मेरी हमेशा कोशिश रहती है मैं जब भी एमसीक्यूज कराऊं तो एक क्वेश्चन के साथ आपके चार पांच या सात आठ क्वेश्चन बन जाए। अब जीएसडीपी जो है सकल राज्य घरेलू उत्पाद, उन्होंने स्थिर मूल्यों पर पूछ लिया, अब वो प्रचलित मूल्यों पर भी पूछ सकते हैं। प्रचलित मूल्यों का मतलब होता है करंट प्राइस के ऊपर। याद रखिएगा करंट प्राइस पे जो वैल्यू होती है ना नाइनटी नाइन परसेंट हाई होती है कॉन्स्टेंट से। स्थिर वैल्यू से, स्थिर मूल्यों से चलित मूल्यों पर जो चीज आती है, जो वैल्यू आती है, वो हमेशा क्या होती है, ज्यादा होती है। प्रचलित कीमतों पर जो मतलब आपके ये आंकड़े आते हैं, वैल्यू आती है, क्या बोलते हैं उसको, वैल्यू ही बोलते हैं ना, हाँ, तो ये आपको ज्यादा मिलेगी। तो करंट प्राइस पे अगर आपसे पूछ लें तो याद कर लेना, यहाँ पे याद करो तीन दूनी छह, कांस्टेंट के ऊपर करंट पे याद करो तीन तिया नौ, तो नौ पॉइंट सत्तावन करोड़ रुपए, नौ पॉइंट अट्ठावन भी बोल सकते हैं उसको, नौ पॉइंट अट्ठावन करोड़ रुपए है करंट के ऊपर। प्रचलित मूल्यों पर, प्रचलित कीमतों पर राज्य सकल घरेलू उत्पाद कितना हो जाएगा, नौ पॉइंट अट्ठावन करोड़ रुपए। क्लियर है सबको? अट्ठावन, हाँ, अगर सिर्फ अट्ठावन लिख रहे हैं तो अट्ठावन लाख करोड़ रुपए हो जाएगा, है ना। और पूरी तो नहीं याद होगी, पूरी का तो बस आपको आइडिया रखना होता है। देखो वैसे याद कर सकते हो पूरी भी, छह सौ तिरतालीस दो सौ बाईस, दो तिया छह होता है तो दो लास्ट में तीन बार आएगा, छह सौ तैंतालीस दो सौ बाईस करोड़। अगर ये याद करनी है तो ये याद करो नौ सौ सत्तावन नौ सौ बारह करोड़ रुपए, ठीक है, नौ सौ सत्तावन नौ सौ बारह करोड़ रुपए। अब ये जो है साथ साथ हमें पिछले साल की भी इंफॉर्मेशन दे रहा है, दो हज़ार अठारह उन्नीस के अंदर स्थिर मूल्यों पर जीएसडीपी अपना कितना था, तो वो कितना था, ज्यादा था। ये पॉइंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पिछले साल ज्यादा था या कम था, तो हम यही सोचेंगे इस साल हमने तरक्की की है तो ज्यादा होना चाहिए, लेकिन पिछले वर्ष 2018-19 का अगर हम देखें जीएसडीपी तो वो ज्यादा था। क्यों? क्योंकि इस साल का कम क्यों आया है, ड्यू टू कोरोना लॉकडाउन की वजह से, ठीक है, लॉकडाउन की वजह से इस साल का जीएसडीपी जो है वो क्या हो गया है, कम हो गया है, ठीक है। तो पिछले साल कितना था, छह पॉइंट सतहत्तर लाख करोड़ रुपए, ठीक है, छह सौ सतहत्तर चार सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए, ठीक है। जीएसडीपी का अगर हम बेस ईयर निकालते हैं तो वो क्या कैलकुलेट किया जाता है, कांस्टेंट प्राइस जो है 2011-12 पे कैलकुलेट किया जाता है। कब कैलकुलेट किया जाता है, 2011-12 पे। पहला क्वेश्चन हो गया, क्लियर हो गया पहला क्वेश्चन। देखो मैं फिर से बता देती हूँ, जिनको नहीं समझ में आया यहीं से याद करके रट के लेकर के जाओ, कल सुबह आठ बजे फिर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट वाले टेस्ट में आना, ठीक है। जीएसडीपी सकल राज्य घरेलू उत्पाद इस बार का दो हज़ार बीस इक्कीस का हम डेटा ले रहे हैं, लेटेस्ट जो है, ठीक है। कांस्टेंट वैल्यू, कांस्टेंट यानी स्थिर मूल्यों पर कितना है, छह सौ तिरतालीस दो सौ बाईस करोड़, ठीक है। अगर हम इसको दशमलव में लिखना चाहते हैं छह पॉइंट तिरतालीस लाख करोड़ ये हो जाएगा। क्लियर सबको? उसके बाद अगर हम पूछते हैं करंट प्राइस पे, करंट प्राइस का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे करंट का मतलब है प्रचलित कीमत, जो अभी चल रही है वैल्यू, प्रचलित कीमत के ऊपर, तो कितना है नौ सौ सत्तावन नौ सौ बारह करोड़ रुपए। ठीक है, अगर डेसिमल में लिखना है तो नौ पॉइंट सत्तावन या नौ पॉइंट अट्ठावन लाख करोड़ रुपए हम इसको लिख सकते हैं। ठीक है, इसी के मुकाबले उसने ये पूछा पिछले साल कांस्टेंट पे ही पिछले साल का कितना था, 2018-19 का। तो याद करना है पिछले साल ये वैल्यू ज्यादा थी, कम नहीं थी। क्या थी? ज्यादा थी। कितनी थी? 677 लाख करोड़ रुपए है, कोई 6.77 लाख करोड़ रुपए। अगर हम इसको पूरा वैल्यू लिखना चाहते हैं तो कितना हो जाएगा, 677 428 करोड़। ठीक है, जिसको स्क्रीनशॉट लेना है बस एक हल्का सा याद करने के लिए ले लो। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन कर लीजिएगा। तरुणा मैम अनअकैडमी ऑफिशियल या RAS क्रैकर के नाम से, आपकी मर्जी है, जो ज्वाइन करना चाहें कर सकते हैं। ठीक है, चले उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव ऑन करते हैं। Economic Survey 2020-21 के मुताबिक from which of the following item state government has received highest share of revenue, यानी कि राज्य सरकार को सबसे ज्यादा रेवेन्यू, रेवेन्यू यानी कि राजस्व जो है वो कौन से हिस्से से प्राप्त हुआ है? इंटरनल डेबिट से यानी कि आंतरिक ऋण से, सेल्स टैक्स जो राज्य सरकार इकट्ठा करती है बिक्री कर उससे, या फिर सेंट्रल असिस्टेंस या, या मतलब कि स्टेट को, राज्य सरकार को जो केंद्रीय सहायता मिलती है वहां से, या फिर GST goods and services tax लगा के। तो इसका क्या आंसर होगा? और इस तरह के क्वेश्चन जो कंट्रीब्यूशन वाले आते हैं, सबसे ज्यादा किसका है, सबसे ज्यादा कम किसका है, बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर होगा हम अपना ऑप्शन नंबर ए, यानी कि इंटरनल डेबिट से सबसे ज्यादा राज्य को, हमारी राज्य सरकार को राजस्व यानी कि रेवेन्यू प्राप्त हुआ है। कितने परसेंटेज है वो? 26%, मतलब एक चौथाई रेवेन्यू। ठीक है, 25 से ज्यादा हो गया ना, एक चौथाई से भी ज्यादा, 26.51% किससे प्राप्त हुआ है? आंतरिक ऋण से प्राप्त हुआ है। दूसरे नंबर पे कौन है? आपको पेपर में अरेंज करने के लिए भी दे देंगे तीनों चारों पॉइंट्स लिख के, तो इसका क्वेश्चन दूसरे तरीके से वैसे भी आ सकता है। तो दूसरे नंबर पे जो आएगा वो आपको याद करना है केंद्रीय सहायता से मिला, नहीं नहीं केंद्रीय सहायता नहीं, सॉरी एक मिनट, सॉरी, दूसरे नंबर पे जो मिला है वो इसको गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स से मिला है। ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स यानी कि 15%। तीसरे नंबर पे केंद्रीय सहायता से मिला 14.54% और चौथे नंबर पे सेल्स टैक्स सबसे कलेक्शन सबसे कम रहा है, ठीक है, 9.09%, क्योंकि इतनी ज्यादा सेल परचेज हुई नहीं होगी मान लो लॉकडाउन की वजह से। ठीक है, तो याद हो गए आपको, पहले नंबर पे आएगा आंतरिक ऋण, दूसरे नंबर पे आएगा जीएसटी, तीसरे नंबर पे आएगा सेंट्रल असिस्टेंस से जो मिला है, और चौथे नंबर पे आएगा बिक्री कर यानी कि सेल्स टैक्स। ठीक है, क्लियर है सबको? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, मूव करते हैं। Economic Survey 2020-21 के मुताबिक निम्नलिखित में से कौन से स्टेटमेंट सही है? Which of the following statements are correct according to economic survey 2020-21। ठीक है, तो स्टेटमेंट्स पढ़िए, देखिए State GDP at constant prices has been छह सौ तैंतालीस दो सौ बाईस करोड़। ये वैल्यू तो अभी अभी पड़ा है, तो पहला तो बिल्कुल ठीक हो गया स्टेटमेंट, ठीक है। दूसरा वो कह रहे हैं कांस्टेंट प्राइस के ऊपर ही जीएसडीपी जो है पिछले साल के मुकाबले 6.61% कम हो गया। हमने अभी पढ़ा कि 6.77 लाख करोड़ से कम होके कितना आ गया, 6.43 लाख करोड़, तो ये कितना परसेंटेज डिक्रीज हो गया है, माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स वन, ठीक है। ये भी स्टेटमेंट सही हो गया। तीसरा ऑप्शन है जीएसडीपी ने एक जो है करंट प्राइस के ऊपर, प्रचलित कीमतों के ऊपर भी एक जो है डिक्रीज, डिक्रीज यानी कि गिरावट दर्ज की है, कितनी, 4.11% की, कितनी, 4.11% की। तो ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट जो है वो क्या है, बिल्कुल सही। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव. तो यहां से आपको दो फैक्ट और याद हो रहे हैं कि जीएसडीपी जो था अपना कांस्टेंट प्राइस के ऊपर, स्थिर मूल्यों के ऊपर कितनी गिरावट आई है, 6.61% की गिरावट आई, ठीक है। अगर करंट पे देखें तो कितनी गिरावट आई है, 4.11% की गिरावट आई है जीएसडीपी में। क्लियर है, ये दोनों पॉइंट्स याद कर लोगे, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा अपना all of the above. Next question पे मूव ऑन करते हैं हम लोग। अच्छा, ये पूछ रहे हैं which of the following statement is false, कौन सा कथन जो है आर्थिक समीक्षा जो हमारी आई है उसके मुताबिक गलत है, ठीक है। तो पेपर में क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है, करेक्ट पूछा है या रॉन्ग पूछा है, फॉल्स स्टेटमेंट पूछा है, सही पूछा है या गलत, तो ये जो है असत्य कथन पूछा गया है। तो पहला ऑप्शन है जीएसडीपी के अंदर कांस्टेंट प्राइस पे एग्रीकल्चर सेक्टर जो है, कृषि क्षेत्र जो है वो कितने प्रतिशत बनाता है, 29.45% बनाता है, ठीक है। करंट प्राइस के ऊपर यानी प्रचलित मूल्यों के ऊपर जीएसडीपी जो है इंडस्ट्री सेक्टर का यानी कि उद्योग क्षेत्र का जो कंट्रीब्यूशन है, जो हिस्सेदारी है, वो कृषि क्षेत्र से ज्यादा रही है, ऐसा बोल रहे हैं। उद्योग क्षेत्र की कृषि क्षेत्र से ज्यादा रही, इस बार का पूछ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद इंडस्ट्री और सर्विसेज सेक्टर यानी उद्योग और सेवा क्षेत्र जो है, ठीक है, इन दोनों का टोटल जीएसडीपी में जो कंट्रीब्यूशन है, जो भागीदारी है, वो पिछले साल के मुकाबले क्या हो गई है, गिर गई है, ऐसा बोल रहे हैं। तीस चौथा ऑप्शन है सर्विस सेक्टर, सेवा क्षेत्र जो है स्टेट जीएसडीपी में करंट प्राइस के ऊपर कितना कॉन्स्टिट्यूट करता है, 45.43% भाग है उसका, कितना भाग है, 45.43% उसकी हिस्सेदारी है, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन था, आंसर क्या होगा इसका, देखो सीधा सा लॉजिक है, वैसे याद नहीं हो रहा तो निमोनिक से भी याद कर सकते हैं या कॉमन सेंस लगा के भी। लॉकडाउन था, लॉकडाउन में इंडस्ट्रीज फैक्ट्रीज सारी की सारी बंद पड़ी हुई थी हमारी, तो लोगों ने याद करो अपने खेतों में काम किया, अपने खेतों के अंदर काम किया, तो इसलिए याद करो इंडस्ट्रियल सेक्टर का जो आउटपुट है, उत्पादन, वो तो गिर गया और एग्रीकल्चर सेक्टर का उत्पादन बढ़ गया। तो अपने आप में कौन सा स्टेटमेंट गलत हो गया, बी स्टेटमेंट गलत हो गया। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यानी कि इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अच्छा, कोड दिए हुए हैं इसमें, ठीक है, तो मेरे ख्याल से ए आना चाहिए, देख लेते हैं। हाँ, ए इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब जिन्होंने Economic Survey थ्योरी में नहीं पढ़ रखा है ना डिटेल से बच्चों, तो उनको थोड़ा सा जीएसडीपी की जानकारी ले लेनी चाहिए। देखो, gross state domestic product, economic survey अगर आपको थ्योरी करनी है तो फ्री लाइव क्लास होगी उसकी अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे। उसका टाइम मैं आपको आजकल मैं बता दूंगी। Economic Survey इन डिटेल अगर थ्योरी में जो भी सीरियस कैंडिडेट्स करना चाहते हैं तो अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे पहुंच जाइएगा। MRP10 code लगा के वो आप कोड देख पाओगे, आ, वो क्लास जो है ज्वाइन हो पाएगी आप सबकी, ठीक है। जीएसडीपी यानी कि सकल राज्य घरेलू उत्पाद, ठीक है, ये क्लियर है, सकल राज्य घरेलू उत्पाद। अब इसके अंदर कंट्रीब्यूशन जो होता है तीन मेजर सेक्टर्स का होता है, ठीक है, जो हम वैल्यू नापते हैं तीन मेजर सेक्टर से नापते हैं, तीन मेजर क्षेत्र जो है इसके अंदर मुख्य मुख्य शामिल किए जाते हैं। कौन कौन से होते हैं वो तीन मेजर क्षेत्र, तो ऐसे मैं ड्रॉ कर देती हूँ, ठीक है। तो एक होता है सर्विस क्षेत्र यानी कि सेवा क्षेत्र, जिसका कंट्रीब्यूशन अपने जीएसडीपी में, क्या हो रहा है आज मुझे, एक मिनट सॉरी, नहीं माइक कहाँ पे अटक रहा है, क्या हो रहा है भाई, हाँ जी ठीक है। तो सेवा क्षेत्र जो है उसका कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा रहता है, और दूसरे नंबर पे जो अभी तक रहता था वो रहता था इंडस्ट्री, ठीक है। इसकी इस ड्रॉ करने पे मत जाना कौन सा ज्यादा कौन सा कम, ये तो मैंने वैसे ही ड्रॉ किया आपको समझाने के लिए। उद्योग क्षेत्र, और एक होता है एग्रीकल्चर सेक्टर यानी कि कृषि क्षेत्र। समझ गए, हमारे घर में इनकम कहाँ कहाँ से हो रही है, ठीक है, उत्पादन कहाँ कहाँ से हो रहा है, तो तीन सेक्टर से होता है। एक होता है प्राथमिक प्राइमरी, प्राइमरी सेक्टर होता है एग्रीकल्चर, सेकेंडरी सेक्टर जो होता है वो होता है इंडस्ट्री, मैन्युफैक्चरिंग वाला जहां पे चीजें बनती है, और टर्शरी सेक्टर जो होता है वो होता है सर्विसेज सेक्टर, ठीक है। तो इसीलिए वो ये पूछ रहा है किसका कंट्रीब्यूशन सबसे ज्यादा है किसका कम है। देखिए हर बार जो रहता है वो ये ट्रेंड रहता है, वो पूछते हैं एग्जाम में क्वेश्चन किसका ज्यादा किसका कम, पहले दूसरे तीसरे नंबर। पहले पे होता है सर्विस सेक्टर, दूसरे पे होता है उद्योग, और तीसरे पे होता है कृषि, ठीक है। तो इस बार लॉकडाउन की वजह से क्या हुआ, ये ट्रेंड चेंज हो गया, कृषि क्षेत्र दूसरे पे पहुंच गया, उद्योग क्षेत्र तीसरे पे आ गया। तो ये पॉइंट याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये 2018-19 की सिचुएशन और ये 2020-21 की सिचुएशन, ठीक है। तो पहले पे सर्विस सेक्टर, दूसरे पे इंडस्ट्री सेक्टर और तीसरे पे हमारा कृषि यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर। I hope सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है, क्लियर है। तो वो ये बता रहे हैं 2020-21 का सर्विस सेक्टर कितना कंट्रीब्यूशन रहा करंट प्राइस के ऊपर, प्रचलित मूल्यों पे, तो वो आएगा 45.43%। कितना आ जाएगा? 45.43%। ठीक है, क्लियर है। स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी जल्दी जिसको लेना है। इंग्लिश वाले बच्चे इंग्लिश में नोट कर लेना, बता तो मैंने दिया ही है आप सबको भी, ठीक है। चले, ये हो गया। अब यहाँ पे डिटेल्ड वैल्यू इन्होंने बताई हुई है, ये हमें याद कर लेनी चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन में आपसे पेपर में कभी भी पूछी जा सकती है। तो पहले करंट प्राइस पे याद कर लेते हैं, कांस्टेंट पे बाद में करेंगे। अभी क्या चल रहा है वो सिनेरियो देख लेना चाहिए पहले, ठीक है, यानी कि प्रचलित मूल्यों पर, ठीक है, प्रचलित मूल्यों पर देखो सेवा क्षेत्र तो हमने कर लिया 45.43%, 45 हो गया तो कितने बच गए, 100 में से 45 गए, 55 बच गए। 55 बांट लेंगे दोनों आपस में, एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री सेक्टर। तो हमें ये पता है एग्रीकल्चर का इस दफा ज्यादा रहा, तो एग्रीकल्चर का 55 को हम नॉर्मली 30 और 20 में बांटते हैं, ऐसे ही करते हैं ना डिस्ट्रीब्यूशन 30 और 20 के अंदर। इस बार थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, तो एग्रीकल्चर का 29.77 आ गया और इंडस्ट्री का कितना रह गया 24.80। 30 से थोड़ा सा कम कृषि क्षेत्र का और इंडस्ट्री का 25 से थोड़ा सा कम, ठीक है। 30 और 25 में बांटेंगे दोनों को, ऐसे याद करो 30 और 25 में बांटेंगे और इनसे एक एक वैल्यू कम याद करनी है बस आपको। तो एग्रीकल्चर का कितना रहा बच्चे 29.77% और इंडस्ट्री का कितना रहा 24.80%, ठीक है, क्लियर है सबको, ये याद हो गया। कांस्टेंट प्राइस पे देख लेते हैं। कांस्टेंट प्राइस का मतलब स्थिर मूल्यों पर जो 2020-21 का रहा है वो कितना रहा है। तो स्थिर मूल्य जो हम बेस ईयर लेते हैं वो किसका लेते हैं, 2011-12 को लेते हैं, है ये 20-21 का डेटा ही, ठीक है। तो इसके अंदर सर्विस सेक्टर कितना आएगा, इन वैल्यू से तो कम आएगी ये वैल्यू, ठीक है, ये चीज याद रखना। तो 42.40% सर्विस सेक्टर कितना है, 42.40%। अच्छा, एग्रीकल्चर ज्यादा ही रहेगा तो उतना ही है लगभग, यहाँ पे 29.77 है, कांस्टेंट वैल्यू पे लगभग लगभग सेम, हल्का सा कम है 29.45%, ठीक है। और इंडस्ट्री भी जो है, इंडस्ट्री अच्छा खासा है, यहाँ पे कितना है 28.15%। क्यों? क्योंकि सर्विस सेक्टर का काफी कम है, तो सर्विस सेक्टर का जो कम है वो इंडस्ट्री में पड़ गया, ठीक है। ज्यादा इंपॉर्टेंट ये वाली तीन वैल्यू है, इन पे क्वेश्चन आ सकता है, इन पे भी आ सकता है भाई, पूछते ही है आरपीएससी RSMMB पूछ लेती है, ठीक है। तो सर्विस का पिछली बार कितना, पिछली बार नहीं, कांस्टेंट प्राइस पे कितना 42.40, इंडस्ट्रियल 28.15 और एग्रीकल्चर 29.45%, ठीक है, क्लियर है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेटेस्ट Economic Survey जो है हमारा, उसके मुताबिक पर कैपिटा इनकम जो है वो स्टेट की, राज्य की प्रति व्यक्ति आय कितनी है, स्थिर मूल्यों पर पूछ रहा है, ठीक है। वो आपसे यही पूछेगा, स्थिर पे प्रचलित पे दोनों याद करनी है हमें, ठीक है। तो स्थिर मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय कितनी है, तो बहत्तर दो सौ सत्तानवे, इकहत्तर तीन सौ चौबीस, चौरासी चार सौ चालीस या फिर अठहत्तर तीन सौ दस, ठीक है। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए आएगा। देखो मैं आपको आसान सा नंबर बताती हूँ, बहत्तर, ठीक है, बहत्तर का उल्टा करो, उल्टा करो, बहत्तर का क्या बनेगा सत्ताईस, और सात और दो के बीच में एक स्पेस आपको छोड़ना है और यहाँ पे सात और दो का सम जोड़ दो, सात जमा दो नौ, बहत्तर दो सौ सतानवे रुपए। याद हो गई प्रति व्यक्ति आय कितनी है, बहत्तर दो सौ सात रुपए। लेकिन ये कौन से वैल्यू के ऊपर है, कांस्टेंट प्राइस के ऊपर, स्थिर मूल्यों के ऊपर ये आएगा। ठीक है, क्लियर सबको? बहत्तर दो सौ सतानवे। अब करंट पे भी पता होनी चाहिए, करंट पे भी पूछ सकता है आपसे, तो करंट पे याद करो एक लाख से ज्यादा है, एक लाख नौ हजार तीन सौ छियासी। कितना है, एक लाख नौ हजार तीन सौ छियासी। ठीक है, उन्नीस बीस का अगर आपसे पूछे तो ऑब्वियसली कोरोना की वजह से इस बार सारी वैल्यूज कम आई हैं, तो पिछले साल स्थिर मूल्यों पर प्रति व्यक्ति आय कितनी थी, अठहत्तर तीन सौ नब्बे, तो कम हो गई है। ठीक है, करंट पे भी ज्यादा थी, सवा लाख के करीब करीब, एक लाख पंद्रह हजार चार सौ बयानवे, इस बार ये भी वैल्यू कम हो गई है। याद हो गया सबको, याद कर लो। ठीक है, तो ज्यादा इंपॉर्टेंट इस बार वाली ही है। ठीक है, पिछली बार वाली का हल्का सा आइडिया रखना होता है। ठीक है, तो बहत्तर दो सौ सतानवे, एक सौ नौ तीन सौ छियासी, पिछली बार कितनी थी अठहत्तर तीन सौ नब्बे और एक सौ पंद्रह चार सौ बानवे। क्लियर है सबको? ये सारे फैक्ट्स हैं, देखो रटने ही पड़ेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, राजस्थान के Economic Survey के मुताबिक यहाँ पर कांस्टेंट प्राइस पर ग्रोथ रेट क्या रहा, यानी कि आर्थिक वृद्धि दर स्थिर कीमतों पर कितनी रही है, 5.5, 6.6, माइनस चार पॉइंट सतहत्तर या फिर 7.7%। तो अभी पीछे हमने पढ़ा था कि 6.6% कम हुई है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए, 6.6%। यस, हमने अभी भी पढ़ा स्थिर मूल्यों पर कितनी गिरावट देखी गई है, 6.61% की, तो वृद्धि दर कितना हो गया माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स वन, क्योंकि वो गिरा है, गिरावट हुआ है तो नेगेटिव में आएगा। करंट प्राइस के ऊपर कितनी गिरावट आई है, 4.11% की। ठीक है, करंट के ऊपर अगर आपसे पूछ ले प्रचलित मूल्यों पर आर्थिक वृद्धि दर कितना कम हुआ है, तो 4.11%। ठीक है, याद कर लोगे, 4.11% की गिरावट देखी गई है। ठीक है, इसका कारण क्या है, देखो कोरोना पेंडेमिक, कोविड महामारी इसका कारण है। ठीक है, क्लियर है। अच्छा, पिछले Economic Survey में बढ़े थे, ये जो ग्रोथ इस दफा नेगेटिव में आ रही है, माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स आ रही है, माइनस फोर पॉइंट वन वन आ रही है, पिछली बार कितनी थी, पिछली बार बढ़ी थी तो पूछ सकते हैं आपसे। तो स्टेट जीएसडीपी कांस्टेंट प्राइस पे, स्थिर कीमतों पे बढ़ा था 5.05% और करंट के ऊपर बढ़ा था 8%, प्रचलित मूल्यों पे 8% बढ़ा था और कांस्टेंट के ऊपर 5% की वृद्धि दर्ज करी गई थी। ठीक है, चलो आगे करते हैं। अच्छा, इस साइड चला गया, एक सेकेंड। हाँ, अब आपको ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक प्रीलिम्स एक में तो एग्जाम में आ चुका है, शायद कॉलेज लेक्चर में आया। ट्रू स्टेटमेंट कौन सा है वो वाला आपको बताना है, तो क्वेश्चन रीड करो, ठीक है, और उसके बाद इसका आंसर देने की कोशिश करो।
नंबर गेम ही है, Economic Survey में नंबर्स की ही बातें ज़्यादा होगी, ठीक है। अगर आपको ये टेस्ट अच्छा लग रहा है तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, ठीक है, और शेयर ज़रूर कर दो ताकि Mharo Rajasthan पढ़ेगा भी बढ़ेगा भी, जो हर गांव तक पहुंचना है उस ड्रीम को हम लोग जल्दी से जल्दी अचीव कर सके। इस महीने मेरा टारगेट है कि हमें पंद्रह हज़ार सब्सक्राइबर्स करने हैं, ठीक है, तो जल्दी से वीडियो को शेयर भी कर दो। चलो, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रू स्टेटमेंट कौन सा है? Total installed capacity of state as on December 2020 is, यानी कि हमारे राजस्थान के अंदर राज्य की कुल ऊर्जा की अधिष्ठापित क्षमता जो है इक्कीस आठ सौ छत्तीस मेगावाट है, ठीक है। पिछले साल के मुताबिक ये जो ऊर्जा की क्षमता है, बिजली की क्षमता है, वो 660 मेगावाट बढ़ गई है। लास्ट ऑप्शन है 2020 तक जो है हंड्रेड परसेंट रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन हो गया, मतलब सौ प्रतिशत ग्रामीण विद्युतीकरण कर दिया गया। कितने गांवों का? तैंतालीस हजार एक सौ निन्यानवे गांवों का। और अभी जो है राज्य के पास पोटेंशियल कितना है, हमारे यहाँ पे क्षमता कितनी है सोलर पावर से, सौर ऊर्जा से बिजली बनाने की कितनी, एक सौ बयालीस गीगावाट की, ठीक है। तो आपको ट्रू स्टेटमेंट चुनना है, इसमें मेरे ख्याल से कोड मिलेगा, मैं देख लेती हूँ, ठीक है, कोड होगा इसमें, यानी एक दो तीन चार ऐसे करके, यस इसके अंदर कोड है। तो एक और तीन, एक दो तीन, दो तीन, या फिर सभी स्टेटमेंट्स करेक्ट है, ठीक है। चार स्टेटमेंट से पढ़ लीजिए इसको और फिर इसका आंसर दीजिएगा। हो गया, तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। मोस्ट प्रोबेबली इसका आंसर ऑल होगा, yes, all of the above. ये जो है हर पेपर के अंदर अलग अलग क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो ये एक क्वेश्चन ना समझ के आप इसको चार क्वेश्चन समझे और इनका रट्टा मारे। सौर ऊर्जा से विद्युत इलेक्ट्रिसिटी पैदा करने की क्षमता कितनी है, एक पेपर में क्वेश्चन आ चुका है ये एक सौ बयालीस गीगावाट। इतना हमने स्थापित नहीं कर लिया, लेकिन कैपेसिटी है, हम इतना कर सकते हैं, ठीक है। फिर पावर कैपेसिटी कितनी है, अधिष्ठापित क्षमता कितनी है, जितनी हमारे यहाँ पर स्थापित हो चुकी है, तो वो कितनी आएगी, इक्कीस आठ सौ छत्तीस मेगावाट, ठीक है। ये पिछले साल तक कितनी थी, छह सौ साठ कम कर दो इसमें, पिछले साल थी ये तेरह में से छह गए सात, सात में छह गए इक्कीस एक सौ छिहत्तर मेगावाट, ठीक है। तो इस साल पिछले साल के मुकाबले अधिष्ठापित क्षमता यानी कि पावर कैपेसिटी जो है वो कितनी बढ़ गई है, 660 मेगावाट की वृद्धि दर्ज की है। पिछले साल कितनी थी, इक्कीस एक सौ छिहत्तर मेगावाट। याद कर लोगे, इक्कीस आठ सौ छत्तीस, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। और कौन सा फैक्ट था, तीन फैक्ट्स तो हमने याद कर लिए, एक और फैक्ट था इसमें, हाँ 2020 तक कितने गांवों में इलेक्ट्रिसिटी हम लोग पहुंचा चुके हैं, 100% जो है इलेक्ट्रिफिकेशन हो चुका है, तो ये नंबर भी याद करना है तिरतालीस एक सौ निन्यानवे, ठीक है, तिरतालीस हजार एक सौ निन्यानवे गांवों तक इलेक्ट्रिफिकेशन जो है वो हो चुका है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 18 अगस्त 2020 को, अब ये क्वेश्चन जो आप याद रखना, लेटेस्ट जो दरें हैं वो और ज्यादा मॉडिफाई हो चुकी हैं, ठीक है। श्रमिकों के लिए जो मजदूरी है, लेबर रेट है, उनका वेजेस जो है वो दोबारा मॉडिफाई हो गए। लेकिन अगर क्वेश्चन आए अकॉर्डिंग टू Economic Survey, तो वो आप ध्यान रखना पेपर के अंदर लेटेस्ट पूछ रहे हैं या Economic Survey के मुताबिक पूछ रहे हैं। तो ये हम डेटा जो पढ़ रहे हैं ये हम Economic Survey के मुताबिक पढ़ रहे हैं। 19 अगस्त 2020 को एक नोटिफिकेशन रिलीज हुआ, ठीक है, तो उनके अकॉर्डिंग अनस्किल्ड वर्कर्स की, अनस्किल्ड मतलब अकुशल श्रमिकों की जो है 1 मई 2019 से कितनी अमाउंट जो है राशि उनका वेज भत्ता जो है उनका फिक्स कर दिया गया, 225, दो सौ उनचास, 270 या फिर 285। अकुशल की सबसे कम होती है, ठीक है, तो 225 होगा इसका आंसर, हाँ 225 रुपए। मजदूरी दिवस पर यानी लेबर दिवस पर ये अनाउंसमेंट की गई थी। चार कैटेगरी के हमारे ये जो वर्कर्स होते हैं, अकुशल, अर्धकुशल, कुशल और उच्च कुशल। इंग्लिश में अगर हम बात करें तो ये वर्कर्स होते हैं अनस्किल्ड, सेमी स्किल्ड, स्किल्ड और हाईली स्किल्ड, ठीक है। तो इनके वेजेस कितने हो गए, बारह बारह रुपए की वृद्धि हुई थी, तो 225 रुपए, दो सौ सैंतीस रुपए, दो सौ उनचास रुपए और हाई स्किल्ड वालों में याद करना सीधा जंप जो है 299 रुपए। मतलब आपको अगर सारे नहीं याद हो रहे ना तो एक याद कर लो, अनस्किल्ड का याद कर लो 225, ठीक है। अनस्किल्ड से जब सेमी स्किल्ड में जाओगे तो 12 ऐड कर दो, दो सौ सैंतीस हो गया, ठीक है। उसके बाद स्किल्ड में जाओगे फिर 12 ऐड कर दो, दो सौ कितना हो जाएगा दो सौ उनचास। हाईली स्किल्ड में जाओगे तो दो सौ उनचास से सीधा 50 ऐड करना है, ठीक है, तो कितना हो जाएगा 299, ठीक है। ये भी याद करनी है वैल्यू हमें, हमें लेटेस्ट वाली भी याद करनी है, दोनों पे क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है Economic Survey 2020-21 के मुताबिक 2020 तक अपने राज्य में टोटल कुल सड़कों की लंबाई कितनी है? तो ये ऑप्शंस दिए हुए हैं, बताइएगा इसका आंसर क्या आंसर होगा भाई इसका। दो लाख चौसठ हजार, उनहत्तर लाख, एक, एक लाख अठानवे हजार बत्तीस या फिर नन ऑफ the above. तो इसका जो आंसर है सी होना चाहिए, एक लाख अठानवे हजार बत्तीस। देखते हैं बाकी, लेट्स सी, बी है इसका आंसर। तो इसका आंसर सही से याद कर लो, दो लाख उनहत्तर हजार अट्ठाईस किलोमीटर, ठीक है। इतनी जो है टोटल जो है हमारे यहाँ पे सड़कों की लंबाई है। क्वेश्चन आ सकता है दो लाख उनहत्तर हजार अट्ठाईस पॉइंट सोलह किलोमीटर, ठीक है। डेंसिटी कितनी है, ठीक है, रोड डेंसिटी कितनी है अपने यहाँ पर अठहत्तर पॉइंट इकसठ किलोमीटर, ठीक है। तो घनत्व आपको याद करना है 78.61 रोड लेंथ है पर स्क्वायर किलोमीटर में, ये पूछेगा आपसे, ठीक है। अच्छा, 2019-20 में पिछली बार कितनी थी? पिछली बार थी ये दो लाख चौसठ हजार दो सौ चवालीस, तो पांच हजार किलोमीटर की वृद्धि हुई है, इस बार हो गई है दो लाख उनहत्तर हजार अट्ठाईस।
किलोमीटर। तो पिछले साल का भी याद कर लो, इस साल का, पिछले साल का आसान है, दो सौ चौसठ, दो सौ चवालीस याद करना इजी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राजस्थान जल क्षेत्र आजीविका सुधार परियोजना, तो इसके बारे में ट्रू स्टेटमेंट पूछ रहे हैं। Rajasthan water sector livelihood improvement project, question पढ़ लो, इसका क्या आंसर होएगा बताना। एक सौ सैंतीस इरिगेशन जो प्रोजेक्ट्स हैं, सिंचाई परियोजनाएं हैं, उनका रिहेबिलिटेशन और रिन्यूअल, उनका नवीनीकरण किया जाएगा। ये जो स्कीम है हम जो है किससे लोन लेके करने वाले हैं, जीका से, जापान इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन, और ये जो है आठ सालों में पूरी होगी। तो all the above statements are true पूछ रहा है आपसे, क्या आंसर हो जाएगा इसका, आइए देखते हैं इसका answer, all of the above are true, ठीक है। तो ये योजना के ऊपर डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। राजस्थान याद कर लो, योजना का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, कहाँ गया, ये रहा, Rajasthan water sector livelihood improvement project R W S L I P, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, Economic Survey के मुताबिक जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनको लेकर कौन सा स्टेटमेंट गलत है, रॉन्ग स्टेटमेंट पूछा है। ये क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा करो क्योंकि वो रॉन्ग स्टेटमेंट पूछ रहा है, ठीक है। सत्रह गोल्स होते हैं टोटल, ये बोल रहा है। उसके बाद बोल रहा है यूनाइटेड नेशंस के सारे देशों की सहमति से, सबके कॉन्सेंट से इसको तैयार किया जाता है। राजस्थान सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स जो है वो डिस्ट्रिक्ट्स की प्रोग्रेस को दिखाएगा, ठीक है। उसके बाद झुंझुनू और जैसलमेर टॉप पे रहे और बॉटम पोजीशन पे, अच्छा झुंझुनू टॉप पे रहा ये कह रहे हैं, और जैसलमेर जो है बॉटम पोजीशन पे रहा है राजस्थान सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स में, ठीक है। तो ये पूछ रहा है गलत स्टेटमेंट कौन सा है, तो देखो और इसका आंसर दो, गलत स्टेटमेंट कौन सा होएगा। हो गया, ठीक है। मुझे लास्ट गलत लग रहा है इसका, अच्छा कोड है इसमें भी, only one, one and four, all are false या फिर नन ऑफ द अबव, कोई भी गलत नहीं है, सारे स्टेटमेंट सही है या फिर सारे के सारे स्टेटमेंट सही है। तो इसका आंसर देख लेते हैं एक बार क्या आंसर दिया हुआ है, ठीक है। पहले दो स्टेटमेंट्स तो हैं ही सही, उसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, ठीक है। अच्छा बाकी के भी सही है, तो कोई भी गलत नहीं है, याद रख लोगे, कोई भी गलत नहीं है। तो टॉप पे झुंझुनू रहा है राजस्थान सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स पे, ठीक है, और दूसरे नंबर पे रहा जयपुर। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, याद रखना। स्मार्ट सिटी इंडेक्स अलग है, उसमें जो है टॉप करने वाला जिला मेरे ख्याल से जहां तक मुझे याद आ रहा है कोटा है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स अलग है, ठीक है। तो दोनों पे अलग अलग क्वेश्चन बनते हैं, अलग अलग आंसर आएंगे पेपर में, याद रखना, ठीक है। तो पहले टॉप पे है झुंझुनू जयपुर दूसरे नंबर पे, और बॉटम थ्री जो निचले सबसे कम परफॉर्मेंस जिन्होंने अच्छा किया तो उसमें आएगा जैसलमेर और दूसरे नंबर पे आएगा बारह, जैसलमेर और बारह, झुंझुनू जयपुर जैसलमेर बारह, हमें याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है माइंस एंड मिनरल से रिलेटेड ट्रू स्टेटमेंट पूछा है Economic Survey के मुताबिक कि राजस्थान में 21 प्रकार के मिनरल्स के रिजर्व्स हैं, भंडार है अपने पास, और राजस्थान अकेला उत्पादक है, अकेला प्रोड्यूसर है, किस किस का? जिंक लेड का, वोलेस्टोनाइट का और सेलेनाइट का। और जो है प्रेजेंटली राजस्थान में माइनिंग लीजेस जो है ई ऑक्शन के थ्रू दे दिए गए हैं और all of the above are correct. ठीक है, तो इसका आंसर मुझे मुझे तो डी लग रहा है, चले चेक करते हैं क्या आंसर है इसका। Yes, D is the right answer. तो रिजर्व्स कितने मिनरल्स के हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहले 79 होते थे, तो अभी जो हमें लेटेस्ट पता चला उसके मुताबिक इक्यासी खनिजों के भंडार अपने पास है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, Rajasthan state mines and minerals limited, Rajasthan राज्य खन खान एवं खनिज लिमिटेड जो सरकार है वो देखती है सारी माइनिंग वगैरह, मार्केटिंग करना, वो काम सारा इसका है। ठीक है, तो इसका यही काम है, मिनरल वेल्थ जनरेट करना, खनिजों से जो है धन की पैसे कमाना, यही मतलब है, है ना भाई। ठीक है, चलो इफेक्टिव टेक्निक्स मॉडर्न टेक्नोलॉजी का यूज करके चारों स्टेटमेंट्स देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। माइनिंग नीलामी जो होती है अपने यहाँ पे ऑक्शनिंग के थ्रू होती है, ई ऑक्शनिंग के थ्रू होती है। ये question very very important, Rajasthan में मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना कब से स्टार्ट की गई? ये क्वेश्चन मैंने आज शायद कम्युनिटी पोस्ट में डाला है, काफी बच्चों ने सही किया है, काफी बच्चों ने गलत किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा अपना chief minister small industry promotion scheme, बताइएगा। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तेरह दिसंबर 2019 से। ठीक है, तो ये बीस इक्कीस की नहीं है, पुरानी योजनाएं याद करो। ठीक है, तेरह दिसंबर 2019 से लघु उद्योग योजना स्टार्ट की गई। ठीक है, इसके अंदर क्या होगा, लोन दिए जाएंगे। लघु उद्योग, कोई भी छोटा उद्योग लगाना चाहता है तो कितने तक का लोन दिया जा रहा है, दस करोड़ रुपए तक का लोन दिया जा रहा है। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो वित्तीय संस्थान होते हैं उनके थ्रू। ठीक है, किसी को नई लगानी है उसके लिए भी मिलेगा, अगर किसी की पहले से है उसको वो विस्तार करना चाहता है, उसका एक्सपेंशन करना चाहता है तो उसके लिए भी लोन मिलेगा। ठीक है, नई इंडस्ट्री मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र में, विनिर्माण में, सेवा क्षेत्र में, व्यापार क्षेत्र में, जिस भी क्षेत्र में कोई भी व्यक्ति लगाना चाहता है तो इसमें आपसे लोन की लिमिट पूछी जा सकती है पेपर में। तो लोन की लिमिट इसमें कितनी है अपनी, दस करोड़ रुपए। कितनी है, दस करोड़ रुपए लोन की लिमिट है। ठीक है, क्लियर है सबको? इसकी पीडीएफ मिल जाएगी आप सबको, अगर मैं भूल जाऊं तो मुझे याद करा देना टेलीग्राम में। ठीक है, अच्छा, इसमें ऋण पर ब्याज कितना लग रहा है, कम कम ब्याज है इसके अंदर। तो याद करो इसके अंदर अगर कोई पच्चीस लाख रुपए तक का ऋण लेता है, ठीक है, मैं यहाँ पे वैल्यू लिख रही हूँ आप सबके लिए, पच्चीस लाख, पांच करोड़, और दस करोड़, दस करोड़ मैक्सिमम लिमिट है, ठीक है। तो जितनी ज्यादा राशि लेगा ना कोई, उतना ही कम ब्याज लगेगा, सीधा सा लॉजिक याद करो, ठीक है। और उसके बाद ब्याज की वैल्यू याद करो, दस करोड़ पे पांच परसेंट ब्याज, दस का आधा, पांच परसेंट इंटरेस्ट लगेगा। पांच करोड़ के ऊपर छह परसेंट, ठीक है, और पच्चीस लाख के ऊपर आठ परसेंट, पांच छह आठ, ये तीन वैल्यू आपको याद करनी है। जितनी ज्यादा अमाउंट उतना कम इंटरेस्ट रेट, जितनी कम अमाउंट उतना ज्यादा ब्याज होगा, ठीक है, क्लियर है। तो दस करोड़ पे पांच परसेंट, पांच करोड़ पे छह परसेंट और पच्चीस लाख के ऊपर आठ परसेंट, पांच छह आठ, ठीक है, याद कर लोगे, ठीक है। इंटरेस्ट सब्सिडी दी जा रही है, ठीक है, हाँ, अनुदान, अच्छा ये अनुदान है, सॉरी, ये इतने ब्याज की उनको छूट मिलेगी, सब्सिडी, अनुदान मिलेगा उनको, इतने इंटरेस्ट का क्या मिलने वाला है, छूट मिलने वाली है पांच परसेंट तक की। हाँ। फिर जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is true statement पूछी गई है। मुख्यमंत्री युवा संबल योजना, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा पेपर में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो कब से शुरू की गई? एक फरवरी दो हज़ार उन्नीस से। राजस्थान में सौर ऊर्जा की उत्पादन क्षमता वर्तमान में कितनी है? एक सौ बयालीस गीगावाट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोक्ष कलश योजना राजस्थान राज्य परिवार निग, परिवहन निगम द्वारा संचालित की जाती है, या फिर all of the above are true, ठीक है। तो मुझे सारे ही ट्रू लग रहे हैं, देख लेते हैं एक बार इसको। हाँ, सारे के सारे बिल्कुल सही है, ठीक है। युवा संबल योजना पे अभी कॉलेज लेक्चर में क्वेश्चन आया था किस चीज से रिलेटेड है, तो युवाओं को सबल बनाने के लिए बेरोजगारी भत्ता, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस देने से रिलेटेड है। याद रखना, विद्या संबल योजना गेस्ट टीचर से रिलेटेड है, उनकी रिक्रूटमेंट से रिलेटेड है, उनकी भर्ती से रिलेटेड है। युवा संबल योजना किस चीज से रिलेटेड है? अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस से रिलेटेड है, ठीक है। तो मुख्यमंत्री युवा संबल योजना कब शुरू हुई थी? एक फरवरी दो हजार उन्नीस को। तो दो हजार उन्नीस की आज हमने दो योजनाओं की बात की है, ठीक है। तो कौन कौन सी है अभी कमेंट में फटाफट लिख के मुझे बताओ, ठीक है। तो मुख्यमंत्री युवा संबल योजना के तहत जो है महिलाओं को, ठीक है, कितने रुपए दिए जाते हैं? थ्री थाउजेंड रुपीज तो पुरुषों को, मैन को, महिलाओं को, ट्रांसजेंडर और डिसेबल्ड जो विकलांग होते हैं उनको पैंतीस सौ रुपए दिए जाते हैं दो साल तक के लिए, जब तक कि उनको रोजगार नहीं मिलता, ठीक है। और इसमें हाल ही में जो है वृद्धि भी की गई, जितना मुझे ध्यान आ रहा है हजार और पंद्रह सौ रुपए की इसमें वृद्धि भी की गई थी, तो वो वाली दर भी हम इसमें देख लेंगे, ठीक है। तो ये याद कर लो, बेरोजगार पुरुषों को तीन हजार रुपए महीना, महिला ट्रांसजेंडर दिव्यांगजनों को पैंतीस सौ रुपए महीना जो है दिए जाते हैं अधिकतम दो साल के लिए, ठीक है। सौर ऊर्जा की बात करें, सोलर एनर्जी पॉलिसी हमारी दो हज़ार उन्नीस की है। दो हज़ार बीस तक राज्य में जो टारगेट रखा गया है, नहीं जो स्थापित किए गए हैं सोलर ऊर्जा संयंत्र यानी कि सोलर एनर्जी इक्विपमेंट 5000 मेगावाट के इंस्टॉल किए जा चुके हैं, ठीक है। तो ये डेटा है, सारा फैक्चुअल है, आज का जो हमारा सेशन है पूरा फैक्चुअल, पूरा रट्टा मारना है, ठीक है। 5000 मेगावाट कैपेसिटी, ऐसा कुछ नहीं कि टॉपिक कुछ समझने वाला हो, याद करने वाली चीजें ज्यादा है।
मोक्ष कलश योजना जो है कोरोना महामारी के दौरान जो है शुरू की गई थी कि जिनके घर में, जिसके किसी के घर में किसी रिश्तेदार, किसी के भी परिवार की मृत्यु हो गई है, अगर वो हरिद्वार में जाकर अस्थियां प्रवाहित करना चाहते हैं तो राजस्थान जो ये अपना ट्रांसपोर्ट वाला है वो बस को जो है क्या करता था, उनको ट्रांसपोर्ट मतलब पहुंचाने में हेल्प करता था। एक परिवार जिसकी मतलब डेथ हुई है उसके परिवार के दो सदस्य जा सकते साथ में, ठीक है। ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, तो याद कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 25 मई 2020 से 31 दिसंबर 2020 तक 12,481 मोक्ष कलश जो है डिलीवर किए गए हैं हरिद्वार में, ठीक है। अगर इसके खर्चे पे क्वेश्चन आए, मोक्ष कलश योजना संचालित कौन करता है, इंप्लीमेंट कौन कर रहा है, तो राजस्थान स्टेट ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन कर रही है। अगर इसके एक्सपेंडिचर पे खर्चा आता है, इसका खर्चा कौन उठाता है, तो इसका खर्चा देवस्थान विभाग द्वारा उठाया जाता है। याद कर लेना, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, देवस्थान विभाग द्वारा उठाया जाता है, ठीक है। तो दो क्वेश्चन इस पे बनते हैं मोक्ष कलश योजना पे। अब 2020-21 के मुताबिक राज्य में प्रति व्यक्ति बैंक डिपॉजिट्स कितना है, ठीक है, डिपॉजिट्स पर पर्सन, तो पैंसठ हजार चार सौ दस, उनहत्तर दो सौ चौरासी, इकहत्तर इकहत्तर सात या फिर उनचास हजार छह सौ इकहत्तर रुपए। तो इसको देख लेते हैं कितना आंसर है। तो प्रति व्यक्ति डिपॉजिट जो है वो है उनहत्तर हजार दो सौ चौरासी रुपए। कितने हैं? Sixty nine thousand two hundred eighty four. याद रख लेना ये, ठीक है। ये भी कई बार क्वेश्चन आ सकते हैं थ्योरी में, अपने राज्य के अंदर कितने बैंक है, कितनी शाखाएं हैं। तो देखो राज्य के अंदर सितंबर 2020 तक कितनी बैंक ऑफिसेज या ब्रांचेज हैं, 7685। कितने हैं? 7685। इसमें से नेशनलाइज्ड बैंक कितने हैं, राष्ट्रीयकृत 4272, ठीक है। रीजनल रूरल बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक शाखाएं कितनी हैं, 1566। विदेशी बैंक कितने, उनका नंबर कम ही होगा, 7। और छोटे फाइनेंस बैंक कितने हैं, 351। तो डायरेक्ट क्वेश्चन इसके ऊपर भी आपसे एग्जाम में वो लोग पूछ सकते हैं, क्योंकि राजस्थान इकोनॉमी आपके सिलेबस में तो है, चाहे वीडियो पढ़ रहे हो चाहे आप कुछ भी पढ़ रहे हो, ठीक है। चले आगे देख लेते हैं। और सितंबर 2020 तक जो है डिपॉजिट्स में कितनी वृद्धि देखी गई, 13.15%। पिछले साल ये वृद्धि 11% हुई थी, तो याद करो बैंक डिपॉजिट बढ़ा है पिछले साल के मुताबिक, ठीक है, इस दफा बढ़ा है। पिछली बार कितना था, 11.03%, इस बार कितना हो गया, 13.15% हो गया, ठीक है, याद रख लोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम, क्या पूछ रहे राज, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 5 स्टार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थान में टोटल फूड ग्रेन प्रोडक्शन कितना हुआ, कुल खाद्यान्न उत्पादन कितना हुआ है, यूनिट है लाख मीट्रिक टन में, वो हमसे पूछ रहे हैं, ठीक है। तो ये तो आसान क्वेश्चन है, 271.33, 240, 291 या फिर 211, कितना आएगा इसका आंसर? 271 या 291 में से एक आंसर इसका आएगा, 271.33 लाख मीट्रिक टन, ठीक है, याद कर लोगे, 271.33 लाख मीट्रिक टन। पिछले साल कितना था, इक्यासी लाख टन। तो कितनी वृद्धि हो गई ये भी क्वेश्चन पूछ लेंगे। तो 2.08% की ग्रोथ जो है वो देखी गई है, 2.08% की ग्रोथ इसमें देखी गई है। उत्पादकता में अब हम बात करें तो ये थोड़ा सा डेटा हमें दे रहा है कि क्या बता रहे हैं, अनाज की उत्पादकता में यानी कि गेहूं वगैरह के अंदर कितनी वृद्धि हुई है, 89.66%। पल्सेस के अंदर कितनी वृद्धि हुई है, 50%, 50.21%। तिलहन के अंदर, तिलहन यानी कि अपने ऑयल सीड्स, ऑयल सीड्स के अंदर 44.8%। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। सीरियल्स में कितनी वृद्धि हुई है, काफी अच्छी खासी 89%। पल्सेस के अंदर लगभग लगभग आधा 50% और ऑयल सीड्स के अंदर आधे से थोड़ा कम यानी कि 44% की ग्रोथ जो है वो देखी गई है। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चंस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये तो फेवरेट क्वेश्चन है आरपीएससी का, बेस ईयर पूछना। ठीक है, तो वर्तमान में राज्य में डब्ल्यूपीआई का, ठीक है, थोक मूल्य सूचकांक होलसेल प्राइस इंडेक्स का बेस ईयर क्या है, 2021, 2011-12, 1999, 2000 या फिर 1995-96। मोस्टली बच्चे इसको गलत करके आते हैं। क्या आंसर हो जाएगा इसका, होलसेल प्राइस इंडेक्स। इसका मैं ट्रिक बताती हूँ आपको याद करने का। इसका आंसर है 1999-2000। याद करो, होलसेल प्राइस इंडेक्स पूछ रहा है, होलसेल प्राइस इंडेक्स। ठीक है, होल का मतलब होता है पूरा, कंप्लीट। कंप्लीट कब होता है, जब जीरो आता है। ठीक है, इंटीजर्स जो हम पढ़ते हैं उसमें जीरो, तो लास्ट में ट्रिपल जीरो आएगा, लास्ट में ट्रिपल जीरो आएगा तो सन समझ में आ गया कौन सा होगा, 2000, और उससे पहले का कौन सा होगा, ऑब्वियसली 1999। तो ट्रिपल नाइन ट्रिपल जीरो जो है इसमें आएंगे, याद कर लोगे होलसेल प्राइस इंडेक्स। ठीक है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का कितना है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जो है, ठीक है, वो कितना है, 2000। वो कैसे याद करोगे, सीपीआई। ठीक है, सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स कितना है, 2001। ठीक है, इंडस्ट्रियल इंडेक्स कितना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, 2016। इंडस्ट्रियल इंडेक्स पे डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है आपसे, 2016। इसका बेस ईयर कितना है, 2016। सीपीआई इंडस्ट्रियल, ठीक है, सीपीआई आईडब्ल्यू, हाँ, तो वो कितना है, 2016। ठीक है, ये याद कर लेना। अच्छा, महंगाई दर जो है वो निर्णय किससे किया जाता है, सीपीआई से, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक से किया जाता है। ठीक है, खुदरा मूल्यों में कितना चेंज हुआ, रिटेल वैल्यूज में कितना चेंज हुआ, वो हम होलसेल प्राइस इंडेक्स से निकालते हैं। किससे निकालते हैं, होलसेल प्राइस इंडेक्स से वो चीज हम निकालते हैं। ठीक है, ये हो गया यहाँ तक, याद कर लेना। प्राइस इंडेक्स बेस ईयर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, हमेशा ही पूछते हैं। टोटल लाइव स्टॉक नंबर कितना है राजस्थान के अंदर, टोटल पशुधन कितना है, तो 2020-21 के 455, 567, 475 या फिर कोई भी नहीं, 567.75 होगा, चेक कर लेते फिर भी एक बार। हाँ, 567.75, 567.75 लाख। पिछले साल कितना था, फाइव सेवेंटी सेवन, नाइनटीन्थ जो सेंसस किया था, उन्नीसवां जो पशु गणना हुई थी 2012 में, तब कितना था? 577 लाख। तो क्वेश्चन आएगा इस दफा क्या हो गया, डिक्रीज हो गया है, 577 से कितना हो गया है 567, यानी 10 लाख कम हो गए। तो परसेंटेज कितना बन रहा है कमी का, 1.66%। डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा पशुधन में पिछली पशु गणना के मुताबिक इस बार कितनी गिरावट दर्ज की गई, कितना डिक्लाइन देखा गया, तो आंसर आ जाएगा 1.66%। ठीक है, क्लियर कट आंसर आएगा, क्या आएगा 1.66% इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अच्छा उसके बाद, अच्छा ये तो डिटेल बता रहे हैं आपको परसेंटेज कितना कितना है ट्वेंटिएथ एनिमल सेंसस के मुताबिक। पशुधन कितना है 7.23%, बफेलो कितनी है 12.47, गोट्स कितनी है 14%, शीप कितनी है 10.64%। ये क्वेश्चन बता, हाँ ठीक है, तो ये डेटा है जो हमें याद करना है। तो सबसे ज्यादा परसेंटेज किसका है, बफेलो का, 12.47% देश का प्रतिशत, मतलब राजस्थान में, ठीक है, इंडिया के मुकाबले कितने हमें ये बफेलोज हैं हमारे यहाँ पर राजस्थान के इंडिया के मुकाबले 12.47%, कैटल गोधन कितना है 7.23, बकरियां कितनी हैं 14%, शीप भेड़ कितनी है 10.64%। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Ayushman Bharat Mahatma Gandhi Rajasthan health insurance scheme जो है, इसके अंदर इंश्योरेंस कवरेज पिछली दफा पहले चरण में ये इंश्योरेंस कवरेज था 3.30 लाख, इस बार इंश्योरेंस कवर बढ़ा के कितना कर दिया, 4 लाख, 5 लाख, 6.70, 10 लाख। ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है बार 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 बार, और अभी भी आपके VDO RPSC first grade second grade में रिपीट हो सकता है, क्योंकि ये यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज के अंदर राजस्थान सरकार की बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है। ठीक है, तो इसका आंसर है 5 लाख। अब इस पे अलग अलग क्वेश्चन आता है, पिछली बार बच्चे बहुत ज्यादा गलत करके आए थे। 5 लाख में से 50,000 का जो इंश्योरेंस मिलता है वो मिलता है जनरल इलनेस के लिए, यानी कि सामान्य बीमारियों के लिए। ठीक है, सामान्य बीमारियों के लिए। और 4.5 लाख का जो मिलता है वो मिलता है गंभीर बीमारियों के लिए, यानी कि सिवियर इलनेस के लिए। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको पेपर में ध्यान से पूछना पढ़ना है। आयुष्मान भारत के अंदर जब वो डिटेल्ड इस पे इंश्योरेंस कवरेज पे क्वेश्चन देंगे तो 5 लाख टोटल है, 50,000 जनरल इलनेस के लिए है और 4.5 लाख जो है सीवियर इलनेस के लिए, गंभीर बीमारी के लिए। तो ये क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, पेपर में जब भी आएगा। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना। ठीक है, ये Economic Survey में दी हुई है, 19 नवंबर 2020 को शुरू हुई थी। कौन से जिले से रिलेटेड नहीं है? ये डायरेक्ट क्वेश्चन आ चुका है College Lecturer एग्जाम में भी एक इस पे, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा या फिर भीलवाड़ा। तो कहां से रिलेटेड नहीं है, कौन से जिले में ये लागू नहीं हो रही? ठीक है, तो इसका आंसर है भीलवाड़ा। कहाँ पे लागू नहीं हो रही है? भीलवाड़ा, बागड़ बेल्ट में हो रही है, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़ के अंदर, ठीक है। इसको क्यों इस स्कीम को लॉन्च किया गया? इंदिरा गांधी मातृत्व न्यूट्रिशन योजना, इसकी डेट याद कर लो, इंपॉर्टेंट है, 19 नवंबर 2020 को, ठीक है। 9 नंबर आप वैसे भी याद कर सकते हो, मैटरनिटी का मंथ जो है मनाते हैं हम 9 तारीख को, आपको याद हो तो उससे 19 याद कर लो, नवंबर 9 से नवंबर, ऐसे भी याद कर सकते हो, ठीक है। छोटे छोटे ट्रिक्स हैं ये जो हिट कर जाते हैं कई बार एग्जाम में। लो बर्थ वेट, जो कम वजन होता है बच्चों का, उसको कम करने के लिए डेबिलिटी बाय इंप्रूविंग हेल्थ बढ़ाएंगे, इसमें हम महिलाओं और बच्चों की न्यूट्रिशनल स्टेटस बढ़ाएंगे। कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर ये योजना लागू हो रही है, अगली बार क्वेश्चन बदल के दे देंगे, डिस्ट्रिक्ट्स दे देंगे, मैच द फॉलोइंग। तो आपको याद करना है प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर और बारां, इन 5 डिस्ट्रिक्ट्स में ये लागू हो रही है। तो एक अपना बागड़ बेल्ट हो गया, ठीक है, एक अपने मेवाड़ के महाराणाओं के नाम पर दोनों जिले, ऐसे याद करो, उदय सिंह जी के नाम पर उदयपुर और प्रताप सिंह जी के नाम पर प्रतापगढ़, दो ये हो गए, और एक याद कर लो बारां, ठीक है। महाराणा उदय सिंह जी, प्रताप सिंह जी वीरान जगह में रहते ही थे, कई बार रहना पड़ता था युद्ध की वजह से, उस वजह से, तो एक याद कर लो बारां, ठीक है, याद हो गए ये चारों पांचों डिस्ट्रिक्ट, आप इस तरीके से याद कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है, फिस्कल डेफिसिट जो है हमारा वो ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट का कितना परसेंटेज है, ठीक है। राजकीय कोष घाटा, राजकोषीय घाटा जो है वो सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत, 2.44, 3.77, 3.08 या फिर 2.87%। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये सारे वन लाइनर फैक्ट्स हैं जो आपसे पूछे जा सकते हैं। तो इसका आंसर है 3.77%, ठीक है। पिछले साल ये ज्यादा था 3.98%, तो फिस्कल डेफिसिट कम होना तो अच्छी बात होती है, राजकोषीय घाटा जो है इस दफा कम है, ठीक है। पिछली बार 3.98% था, इस बार 3.77। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट 2018 का कितना है, ठीक है, यानी कि शिशु मृत्यु दर 24, 42, 37 या फिर 39, ये हमारी नेशनल एवरेज से मेरे ख्याल से ज्यादा ही है, तो इसका आंसर है 37। कितना है? 37, ठीक है। बर्थ रेट कितना है, जन्म दर कितना है अपने यहाँ पर 24 पर थाउजेंड पॉपुलेशन कितना है 24। एमएमआर कितना है, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट 164 पर लाख, ठीक है, 1 लाख उनके ऊपर, माताओं के ऊपर कितना है 164, 1 लाख बच्चे जो जन्म लेते हैं उनके ऊपर ये निकाली जाती है वैल्यू, ठीक है, क्लियर है। ये तीनों याद करने हैं। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कितना है 37, बर्थ रेट कितना है 24, एमएमआर अगर आपसे पूछते हैं तो 164, ठीक है। अच्छा, जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग जो पायलट प्रोजेक्ट है कौन से जिले में रन नहीं किया जा रहा, ठीक है, 2019-20 से टोंक, बांसवाड़ा, उदयपुर, सिरोही, डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे, कौन से जिले में लागू नहीं किया जा रहा है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आ सकते हैं ये क्वेश्चन, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर मेरे ख्याल से सिरोही होगा, देख लेते हैं एक बार। उदयपुर, अच्छा उदयपुर में नहीं लागू हो रहा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भूलना मत बिल्कुल भी, ठीक है। जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग, मैंने इसको बच्चों को याद भी करवाया था। देखो डिस्ट्रिक्ट्स के नाम में ओ आएगा, टोंक में ओ आ रहा है, सिरोही में भी ओ आएगा, ठीक है। बस एक आपको अलग से याद करना पड़ेगा, बांसवाड़ा, ठीक है। तो टोंक, सिरोही, बांसवाड़ा के अंदर जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग जो है वो 2019-20 से चल रहा है, उदयपुर में नहीं चल रहा है, याद कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, न्यू इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट पॉलिसी 2019 की कब स्टार्ट हुई थी? तिथि पूछी है, 1 जुलाई, 1 जनवरी, 1 अप्रैल, 1 दिसंबर। राज्य में नवीन औद्योगिक विकास नीति कब स्टार्ट की गई थी? तो आंसर देख लेते हैं, इसका आंसर है 1 जुलाई 2019 से, ठीक है। इसको ये इसीलिए लागू किया गया था, इंफ्रास्ट्रक्चर बन सके, ढांचा तैयार कर सके, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी, रोजगार के अवसर प्रदान कर सके, रीजनल इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट मतलब सभी क्षेत्रों का विकास हो, ये नहीं कि एक ही क्षेत्र जो है इंडस्ट्री में ज्यादा डेवलप कर रहा है दूसरा नहीं कर रहा, तो ऐसा नहीं, ठीक है। तो कब से शुरू हुई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है, 1 जुलाई 2019 से, ठीक है। न्यू इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट पॉलिसी 1 जुलाई 2019 से। अगला क्वेश्चन है, दो कोविड के दौरान, ठीक है, कौन सी योजना के तहत जो नॉन रेजिडेंशियल राजस्थानी थे या एनआरआईज बोल लो, जो इंडियंस हमारे बाहर रह रहे थे, उनको राजस्थान में लेकर के आया गया? वंदे मातरम स्कीम के तहत, वंदे मात भारत मिशन के तहत, प्रवासी आवागमन या फिर प्रवासी घर वापसी। तो याद होगा इस मिशन का नाम वंदे भारत होगा, वंदे भारत मिशन के तहत लाया गया, ठीक है, और डिस्ट्रिक्ट और स्टेट्स में भी लाया गया था और अपने में भी, ठीक है। तो कितने आए वापस जो है, 56,348 जो ओवरसीज इंडियन थे उनको राजस्थान में लेकर के आया गया 414 इंटरनेशनल फ्लाइट्स के थ्रू, 414 इंटरनेशनल फ्लाइट्स के थ्रू, ठीक है। चलो, तो आज का ये सेशन हमारा खत्म हो रहा है। कल सुबह फ्री लाइव क्लास के अंदर राजस्थान के वाद्य यंत्र के ऊपर 8 बजे पूरे के पूरे Mharo Rajasthan को पधारना जरूर है। अगर अभी तक थ्योरी आपकी कंप्लीट नहीं है, RAS की तैयारी कर रहे हो, 2022 की तैयारी कर रहे हो, RPSC first grade second grade college lecturer की तैयारी कर रहे हो, तो be a part of plus community, code लगाना मत भूलना। कहाँ लिखूं कोड, दिख रहा है, यहाँ लिख यहाँ लिख देती हूँ, MRP10, कोई स्पेस नहीं देना, ठीक है। MRP10 code लगाना मत भूलिएगा। वीडियो अभी तक भी लाइक नहीं किया है तो जाते जाते जल्दी से मस्त वाला लाइक चिपका के जाओ, चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिले, और शेयर करना ना भूलेगा क्योंकि Mharo Rajasthan पढ़ेगा भी बढ़ेगा भी कब, जब आप इसको वीडियो को शेयर करोगे। थैंक यू सो मच, सबको मेरी तरफ से घड़ी घड़ी राम राम।